तो आज किस वीडियो में हम बात करेंगे जुलाई 2024 एडिमिशन का जो लास्ट डेट है 31 अगस्त 2024 इसको और आगे एक्स्टेंड किया जाएगा या फिर नहीं और साथी में जो री रजिस्ट्रेशन का लास्ट डेट है जुलाई 2024 सेशन का 31 अगस्त 2024 इसको और आगे और notification टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके bell notification को on कर लिजिए ताकि सभी update आपको मिलते रहे पहले हम बात करेंगे admission के बारे में तो अगर आपको इगनू में अभी admission लेना है तो अभी आपके पास देखा जाए तो एक से दो दिनों का समय बचा हुआ है लास्ट डेट है 31 अगस्त 2024 से यहां प्रोग्राम information पर क्लिक करने के बाद आपको जितने भी प्रोग्राम दीखते हैं इनमें आप 31 अगस्त तक admission का फॉरम फिलब कर सकते हैं साथी में जो online प्रोग्राम आपको ओफर किये यहां पर क्लिक करने के बाद जितने भी प्रोग्राम दीखते हैं इसमें भी आप 31 अगस्त तक admission ले सकते हैं और वहीं बात करें कि जो लास्ट डेट है इसको extend किया जाएगा या फिर नहीं तो इसको आप ध्यान से समझेए जुलाई 2024 चौबी सेसन का जो admission है वो 15 मई को start किया गया था चार बार last date को already extend कर दिया गया है और देखा जाए तो आपके admission जो है तकरीबन साड़े तीन महिने से चल रहे है और अब जब last date को extend किया जाएगा तो ज़्यादा तर चांस है कि 10 से 15 दिनों के लिए ही किया जाएगा क्योंकि एगनू के तरफ से जो reply आया है email में मैंने आपको एक बार और बताया था तो इसमें बताया गया है कि जो आपका admission का process है वो September के second week तक चलने वाला है तो ऐसे में chance बन जाता है कि जो last date है इसको एक बार और 10 से 15 दिनों के लिए extend किया जाएगा लेकिन जब last date extend होगा तो इसमें यह कि जो आपका semester best program है जैसकी BCA, MCA, MBA और जो 6 मेने के certificate के course है इनका admission बंद किया जा सकता है बाकि जो early best program है bachelor degree के master degree के diploma के इनका admission का last date 10 से 15 दिनों के लिए extend किया जा सकता है तो आप कोशिच किजिए कि अगर आपको किसी program में admission लेना है तो आप 31 अगस्त तक admission ले लेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा बाकि आप admission का form वगेरा कैसे फिलब कर सकते हैं तो उसके लिए एक वीडियो का link मैंने नीचे दे रखा उसको आप देख करके इगनु में online direct admission ले सकते हैं और अब बात करते हैं इगनु के जो पुराने student है उनके बारे में तो जुलाई 2024 से सैसन री रजिस्ट्रेशन का भी last date है 31 अगस्त और इसमें भी देखा जाए तो जो आपका R ide रजिस्ट्रेशन है फ्रस्ट माईे को स्टार्ट हो गया था इसके भी last date 4 बार extend किया जा चुका है और इसमें चार महिने से जो आपके Registration है वो start हो रखी है और इसमें भी chance है कि जो last date है इसको एक बार और extend किया जा सकता है 10 से 15 दिनों के लिए लेकिन इसमें आपका नहीं करवाया है, तो 31 अगस्त तक करवा सकते हैं, यहां से आप II का फॉरख़म कैसे फिल अक्र सकते हैं, तो उसके लिए भी एक वीडियो का लिंक मैंने नीचे दे रखा है, उसको आप देख सकते हैं और आप अपना re-registration करवा सकते हैं अगर eligible है तो करवा लीजिए अगर आप eligible है और अभी नहीं करवाते हैं तो ऐसे में आपका पूरा 6 महिना खराब हो जाएगा बाकी last date जब extend होगा तो इसका जो official update है वो आपको 1st September या फिर 2nd September को देखने को मिल सकता है जब update आजाएगा तो मैं आपको दूसरे वीडियो के मादिम से बता दूँगा तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखना इस वीडियो में इतना ही वीडियो पसंद आया है तो like किजिए, share किजिए और ignus related सभी update इंस्टेंटली पाने के लिए आप हमारे टेलिग्राम चैनल को भी जोइन कर सकते है लिंक मैंने नीचे दे रखा साथी साथ आपका कोई सवाल है तो नीचे comment box में बता सकते है